Dear students, hello my friends, welcome back to my YouTube channel English by Dhirendra Mishra sir. Students, आज मैं आप सभी को 10th standard Hindi medium Gujarat board जो सप्लीमेंट्री रीडिंग बुक है Blackbuck, वहाँ से मैं चैप्टर नंबर 9 यानी रीड 9 मैं आप सभी को स्टार्ट करने वाला हूँ। तो आप सभी देख सकते हैं रीड 9 आज का हमारा जो चैप्टर नेम है वंडरफुल Workers। वंडरफुल मतलब आश्चर्यजनक, वर्कर्स मतलब कार्यकर्ता अर्थात काम करने वाले। स्टूडेंट्स, यहाँ पे वंडरफुल Workers जो है ये हनी बी को बोला जा रहा है, यानी ये जो मधुमक्खियाँ हैं इनको बोला जा रहा है वंडरफुल Workers, मतलब ऐसे काम करती हैं कि आप आश्चर्य में पड़ जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, इसी से रिलेटेड हमारा ये लेसन है। तो आइए पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं हम सभी लोग। तो सबसे पहले आप देखेंगे, मैं इंडिकेट करके दिखा रहा हूँ। Honey bees are special insect, ये मधुमक्खियाँ विशेष कीटाणु होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, that live in large families, ये बड़े-बड़े फैमिलीज़ के रूप में रहते हैं, मतलब परिवार के रूप में। इन हाइव्स, अब हाइव्स मतलब क्या होता है, छत्ता, यानी मधुमक्खियों का छत्ता। तो अब हाइव्स की मीनिंग देखिए ब्रैकेट में दिया है, the place where honey bees live, वो स्थान जहाँ हनी बी रहती हैं। तो स्टूडेंट आप समझ गए होंगे पहले लाइन का मीनिंग। अब मैं आगे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप सभी ध्यान देंगे कि ये ऐसे स्पेशल इंसेक्ट हैं जो बड़े-बड़े फैमिलीज़ के रूप में हाइव्स में रहते हैं या फिर हनी कम। हाइव कहिए या हनी कम कहिए, एक ही बात है, छत्ता बोलते हैं इसको। देखिए हनी कम का मीनिंग लिखा है वैक्स स्ट्रक्चर, वैक्स मतलब मोम, मोम जैसा structure, 6 sided cells made by bees, मतलब 6 साइड वाले सेल्स ये बनाते हैं मक्खियाँ, ये मधुमक्खियाँ बनाती हैं। और ये कैसा स्ट्रक्चर होता है, वैक्स का, मोम का स्ट्रक्चर। और इसी को क्या कहा गया है, हनी कम या हाइव्स, अर्थात हिंदी में क्या बोलते हैं, मधुमक्खी का छत्ता। अगली लाइन देखते हैं स्टूडेंट। अगली लाइन में है there are 3 sections in them, इनके परिवार में 3 सेक्शन होते हैं, मतलब 3 भाग हैं। अब कौन-कौन से देखिए। In each section families of different forms are caste live, प्रत्येक सेक्शन में जो फैमिलीज होती है उनके अलग-अलग स्वरूप वाले लोग या कास्ट वाले लोग, कास्ट मतलब जाति वाले लोग, लिव, लिव मतलब रहते हैं। हर सेक्शन में फैमिली के अलग-अलग स्वरूप वाले या जाति वाले लोग रहते हैं। अब कौन-कौन से हैं जरा देखिए अलग-अलग फॉर्म इनके। They are queen's, जिसमें सबसे पहले रानी मक्खी, ड्रोन, ड्रोन को मतलब मेल बी, नर मक्खी, एंड वर्कर बी। ये इनके 3 सेक्शन हैं। पहला है क्वीन, रानी मक्खी, ड्रोन, नर मक्खी, वर्कर बी, वर्कर बी मतलब जो काम करने वाली।
तो ये तीन सेक्शन है, तीन बंटवारा है इनका सेक्शन फैमिलीज़ के रूप में। तो आइए आगे बढ़ते हैं। दस, इस प्रकार a bee colony has one queen, hundreds of drone and more than one lakh workers. इस प्रकार एक मधुमक्खियों की कॉलोनी में एक रानी मक्खी और सैकड़ों उसमें नर मक्खी मधुमक्खियाँ और लगभग एक लाख से ज़्यादा वर्कर भी होते हैं। यानी इनकी जहाँ एक कॉलोनी होती है, जहाँ पे छत्ता होता है, लगभग बता रहे हैं। अब ज़रूरी नहीं कि एक ही जगह छत्ता हो, बहुत सारे जगह पे होता है। मतलब कॉलोनी का मतलब जहाँ ये रहते हैं, तो वहाँ इनकी संख्या का रेशियो दिया गया है कि एक रानी मक्खी पे सैकड़ों ड्रोन्स होंगे और more than one lakh worker भी। तो चलिए आगे क्या फैक्ट आ रहे हैं, इन्फॉर्मेशन देखते हैं इनके बारे में। नेक्स्ट पैराग्राफ, अगले पैराग्राफ में है the queen bee is nearly 2.5 times longer and 2.8 times heavier than a worker bee. ये जो रानी मक्खी है 2.5 का मतलब ढाई गुना लंबी और 2.8 गुना यानी 2.8 टाइम्स भारी। ये वर्कर बी से ढाई गुना लंबी होती है और 2.8 टाइम्स भारी भी होती है। कौन सी मक्खी? रानी मक्खी। किससे? वर्कर बी से। हर फंक्शन और रानी मक्खी का काम क्या होता है? Is reproduction, यानी उनका कार्य होता है रिप्रोडक्शन, प्रजनन करना। प्रजनन मतलब वो प्रोसेस जिससे बच्चों को पैदा किया जाता है। क्लियर? तो आगे देखते हैं। She lays thousand to two thousand fertilize eggs. Fertilize का हिंदी होता है निषेचित। आपने पढ़ा होगा हिंदी मीडियम के बच्चों ने साइंस में निषेचित। तो अगली लाइन देखते हैं उसी से related. She lays thousand to two thousand fertilize eggs every day. प्रतिदिन वो थाउजेंड से दो मतलब दो हज़ार तक निषेचित अंडे एवरी डे वो क्या करती है? देती है। कौन? रानी मक्खी। मतलब एक हज़ार से लेकर दो हज़ार तक निषेचित अंडे प्रतिदिन वो देती है। Some of the eggs will develop into the worker bees or into queens. इसमें से कुछ अंडे डेवलप होकर के क्या बन जाते हैं? या तो वर्कर भी बन जाएँगे या फिर कुछ जो बचेंगे वो क्वींस बन जाएँगे। इन फर्टिलाइज एग्स में से कुछ वर्कर भी बन जाएँगे और कुछ क्वींस बन जाएँगे, रानी मक्खी, और कुछ वर्कर भी काम करने वाली मक्खियाँ। But this depends on the size of the wax cell in which eggs are laid and on the type of food given to the larvae. अब लार्वी क्या है? First stage of insects life, singular form larva, यानी लार्वी ये प्लूरल फॉर्म है और इसका सिंगुलर फॉर्म लार्वा है। तो आइए फिर से देख लेते हैं स्टूडेंट्स इस लाइन को। लेकिन ये डिपेंड करता है इनकी साइज पर। कौन सी साइज? वैक्स जो सेल होती है उसकी साइज पर डिपेंड करता है, और जिसमें एग्स जो होते हैं, जो लेड रखे जाते हैं, मतलब उनको जहाँ रखा होता है, जहाँ अंडे होते हैं, on the type of food, और उस भोजन के प्रकार पर गिवन टू the larvae, यानी लार्वी को जो भोजन दिया जाता है जिस प्रकार का, और जिस प्रकार के अंडे वहाँ रखे गए हैं वैक्स सेल में, वो साइज पर भी डिपेंड होता है कि कौन-कौन सी जगह वाले वर्कर भी बन जाएँगे और कौन-कौन सी जगह वाले वो क्वीन में कन्वर्ट हो जाएँगे, ये भी कह रहे हैं। अगली लाइन देखते हैं, the queen also lays unfertilized eggs. ये जो रानी मक्खी होती है ये अनफर्टिलाइज एग्स को देती है, विच ओनली ड्रोन्स डेवलप, जिससे केवल ड्रोन डेवलप होते हैं। ड्रोन्स मतलब नर मक्खी डेवलप होते हैं। और ये कौन डेवलप करता है? क्वीन जो है ये अनफर्टिलाइज एग्स को पैदा करती हैं, और इसी अनफर्टिलाइज एग्स से ड्रोन यानी नर मक्खी डेवलप होते हैं। क्लियर? तो आगे बढ़ते हैं। The bees can not live long without a queen. ये जो मक्खियाँ हैं बहुत सारी, ये बिना रानी मक्खी के जीवित नहीं रह सकती लंबे समय तक। So when the queen dies, इसलिए जब कभी रानी मक्खी मर जाती है, the bees choose some three day old eggs. तो ये जो मक्खियाँ हैं ये चुनती हैं कुछ तीन दिन पुराने अंडों को। अर्थात रानी मक्खी जब मर जाएगी तो ये मक्खियाँ ही आपस में से कुछ तीन दिन पुराने हुए अंडे, यानी तीन दिन पुराने अंडों को क्या करेंगी, चुनेंगी, एंड हैच देम, और उनको हैच करेंगी। हैच का मतलब होता है अंडे के ऊपर बैठ करके उसमें से यानी चूजे को यानी बाहर निकालना बच्चे को। क्लियर? आगे देखते हैं अगली लाइन स्टूडेंट्स। अब हैच करेंगी फिर क्या होगा, उसके बाद है from that pearl like egg. अब जब अंडे को हैच करेंगी तो उसमें पर्ल मतलब मोती जैसा, मतलब मोती जैसा अंडा जिसको क्या कहते हैं, ए लार्वा कम्स आउट, बाहर आता है। यानी जैसे ही वो मक्खियाँ उसको हैच करेंगी तीन दिन पुराने अंडे को, और उसमें से मोती जैसा एक अंडा जिसको कि लार्वा कह रहे हैं वो बाहर आता है। It is taken to a big wax cell, फिर इसको ले जाया जाता है कहाँ पर, वो विग बड़ी सी वैक्स जो सेल बनी होती है छत्ते में, वहाँ ले जाया जाता है। एंड फेड, और इसको खिलाया जाता है विथ स्वीट जेली। यहाँ स्टूडेंट स्वीट जेली होना चाहिए था, ये मीठा हुआ है आप समझ लेंगे। स्वीट जेली का मतलब स्वीट सब्सटेंस, लिक्विड पदार्थ है जो मीठा होता है, प्रोड्यूस्ड बाय वर्कर बी, और ये कौन बनाता है, वर्कर बी लोग बनाते हैं। यानी इस जेली को दे दिया जाता है किसको, इस लार्वा को, ताकि ये उसका एब्जॉर्ब करके उसको खा करके थोड़ा बड़ा हो जाए। Therefore it develops into a queen, और फिर इस प्रकार से डेवलप हो जाती है रानी मक्खी। अर्थात रानी मक्खी जब मर जाएगी तो ये मक्खियाँ ही आपस में से तीन दिन पुराने अंडे को चुन लेंगी, फिर उसको हैच करेंगी, फिर उसमें से हैच करने के बाद मोती जैसे एक एक नुमा संरचना जिसको लार्वा कहते हो बाहर आता है, फिर इसको बड़े से वैक्स सेल में ले जाया जाता है। वहाँ पर स्वीट जेली नामक जो सब्सटेंस है वो जो कि वर्कर भी प्रोड्यूस करती हैं उससे उसको खिलाया पिलाया जाता है। फिर इस प्रकार क्वीन डेवलप हो जाती है, फिर से रानी मक्खी बन जाती हैं।
तो स्टूडेंट्स चलिए आगे देखते हैं अगले पैराग्राफ में क्या है। तो ये पैराग्राफ हमारा कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट पेज पे आते हैं हम सभी। अब यहाँ पे कुछ फंक्शन आ रहा है, देखिए। The function of drones is to fertilize the queen. जो ड्रोन नर मक्खी का कार्य होता है वो होता है क्वीन के साथ फर्टिलाइज करना, अर्थात रानी मक्खी के साथ निषेचन की क्रिया करना। A drone a drone can not get food for himself. Drone स्वयं अपने लिए भोजन नहीं पा सकता। It is completely dependent on the worker bee. ये अपने भोजन के लिए वर्कर बी पर डिपेंड होता है कंप्लीटली, पूर्णतया। The drone has no basket on its leg to collect pollen and its mouth has not parts to suck nectar. अब देखिए कितना बढ़िया लिखा है, लाइन देखेंगे स्टूडेंट्स अभी। ये जो ड्रोन है इसके पास कोई बास्केट जैसी संरचना नहीं होती पैरों के पास, लेग्स के पास, टू कलेक्ट पोलन, ताकि वो पराग कणों को कलेक्ट कर सके। क्योंकि जब मधुमक्खियाँ उड़ती हैं तो फूलों के ऊपर बैठती हैं, वहाँ पर वो अपने जो कलेक्ट करती हैं वो पोलन पराग कण फूलों से, और जो भी रस निकालती हैं वो सीधा उसी बास्केट नुमा संरचना जो उनके पैरों के पास होती है उसमें वो डाल लेती हैं। तो इस प्रकार की कोई संरचना ड्रोन के पास नहीं होती। एंड इट्स माउथ, और इसका जो मुंह होता है, हैज़ नॉट पार्ट, ऐसा कोई पार्ट नहीं है टू सक नेक्टर, कि ये नेक्टर को चूस सके। नेक्टर मतलब यहाँ दिया है sweet liquid found in water, sorry flowers, फूलों में पाया जाने वाला रस, उसी को नेक्टर कहा गया है। मतलब इनके मुंह पर ऐसी कोई संरचना नहीं होती ड्रोन्स के कि ये फूलों के रस को सक कर सकें, सक मतलब चूस सकें। अर्थात ये काम तो करते ही नहीं है, अपने भोजन के लिए दूसरे पे डिपेंड रहते हैं। आगे देखते हैं student, drones do not work at all. देखिए आ गया ना, ड्रोन्स बिल्कुल भी काम नहीं करते। दे जस्ट प्ले अराउंड, ये केवल गोल गोल घूमते हैं, खेलते हैं। Fly out in the middle of the day, और दिन के मध्य में मतलब दोपहर के समय ये उड़ते रहते हैं। चेजिंग, पीछा करते रहते हैं the young queen, young queen का ये पीछा करते हुए उड़ते रहते हैं। Mating with her in flight, और उड़ते हुए उनके साथ जोड़ा बनाते हैं। मतलब इनका काम केवल फर्टिलाइज करना है क्वीन को, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो आइए आगे देखते हैं स्टूडेंट अगले पैराग्राफ में। अगले पैराग्राफ में है worker bees spend their whole short lives in tireless labour. ये जो वर्कर बी हैं, कार्यकारी मधुमक्खियाँ, ये स्पेंड करती है अपने पूरे छोटे से जीवन को टायरलेस लेबर। टायरलेस मतलब बिना थके हुए, लेबर मतलब काम में, बिना थके काम में हमेशा लगे हुए अपने छोटे से जीवन को स्पेंड करती हैं। They have no childhood, इनका कोई बचपन ही नहीं होता। क्यों? जैसे ही ये बचपन का समय होता है इनको काम पे लगा दिया जाता है, इसीलिए कहा गया है कि इनका कोई बचपन नहीं होता। अगली लाइन देखते हैं, From the third day of their life, इनके तीसरे दिन से ही, मतलब जीवन का जो तीसरा दिन होता है उसी दिन से, they have to clean the wall and floors, इनको साफ सफाई करनी पड़ती है दीवालों की और फर्श की। अब कौन से दीवाल कौन से फर्श आपको समझ में आ जाएगा। After the young bees goes out, young bees जो छोटी छोटी मक्खियाँ होती हैं जब वो बाहर चली जाती हैं, उड़ जाती हैं, कहाँ, छत्तों में से, तो उन छत्तों में से जब निकल के उड़ जाती हैं तो उसकी दीवार, जो छत्ते की दीवार और फर्श हो गई, वही जो बैक स्ट्रक्चर होता है छत्ता जिसको बोल रहे हैं, उसी के जो दीवार नुमा संरचना और फ्लोर नुमा स्ट्रक्चर जो भी है उसकी साफ सफाई करना पड़ता है। किसको, वर्कर बीज को। और कब से, तीसरे दिन से ही। तो चलिए चौथे दिन से क्या करते हैं ये स्टूडेंट सभी फोकस करिए। फ्रॉम द फोर्थ डे, चौथे दिन से दे बिकम हाउस बी, चौथे दिन से तो ये हाउस बी बन जाती हैं, घर वाली मक्खी। अब जब हाउस बी बनेंगी तो घर की जिम्मेदारियां भी लेनी पड़ेंगी। देखिए क्या लिखा है, फीड अदर बीज, और दूसरी मक्खियों को ये खिलाती पिलाती हैं, विथ हनी एंड पोलन। ये जो हनी शहद तैयार होता है और पोलन परागकण जो अदर मक्खियाँ लेकर के आती हैं, ये जो चौथे दिन से जो वर्कर बीज तीसरे दिन से काम संभाला इन्होंने साफ सफाई का, चौथे दिन से ये दूसरे बच्चों को खिलाने पिलाने का काम संभालती हैं। और क्या खिलाती हैं दूसरी मक्खियों को, हनी और पोलन। चलिए आगे देखते हैं student. From the seventh day, सातवें दिन से they start producing royal jelly, ये शुरू कर देती हैं उत्पन्न करना रॉयल जेली। रॉयल जेली उसी मीठे पदार्थ को बोला जा रहा है जो ये बनाती हैं अपनी केमिकल प्रोसेस से, अपने बॉडी से, जो भी लिक्विड इन्होंने कलेक्ट किया है, जो पोलन ग्रेन कलेक्ट किया है, फिर बहुत सारे प्रोसेस करती हैं तो उसके आधार पर रॉयल जेली का निर्माण करती हैं। तो सातवें दिन से ये रॉयल जेली का निर्माण शुरू कर देती हैं। फिर आगे क्या होता है student, from twelfth to eighteen days, बारहवें दिन से लेकर अठारहवें दिन तक दे डेवलप वैक्स ग्लैंड। यही मक्खियाँ वैक्स ग्लैंड, वैक्स मतलब वो मोम जैसी, ग्लैंड मतलब वो संरचना डेवलप करती हैं। ये वर्कर बीज जो हैं सातवें दिन, सॉरी बारहवें से अठारहवें दिन ये डेवलप करती हैं, मतलब वो मोम की जो पूरी संरचना है वो डेवलप कर देती हैं। And work on the building up of the honeycomb, और ये काम शुरू कर देती हैं बिल्डिंग बनाने के लिए अप द हनीकम। हनीकम मतलब मधुमक्खी का छत्ता बनाने में पूरी तरह से काम में लग जाती हैं। अब देखिए बारहवें से अठारहवें दिन तक ये होता है। फिर आगे इसी में कुछ पॉइंट और आ रहा है स्टूडेंट, ध्यान से देखिएगा, मैं इंडिकेट कर रहा हूँ, फिर से देखिए आप line. From fifteenth to eighteenth days, देखिए बारहवें से अठारहवें दिन तक पूरा वैक्स ग्लैंड तैयार हो रहा है, हनीकम तैयार हो रहा है, जिसमें से फिफ्टीन से eighteen days they become field bee, ये फील्ड बी बन जाती हैं। फील्ड का मतलब, मतलब चारों तरफ चक्कर लगाने वाली मक्खियाँ बन जाती हैं, अर्थात वो अब छत्ते में नहीं रहती। Now they fly, अब ये उड़ती हैं टू एक्सप्लोर, खोजने के लिए, एंड कलेक्ट, और फिर इकट्ठा करती हैं नेक्टर, उस स्वीट जूस को, एंड पोलन और परागकण को।
पंद्रहवें से अठारहवें दिन ये फील्ड भी बन जाएंगी, अर्थात खेतों में उड़ने वाली मक्खियाँ बन जाएंगी, और वहाँ फिर उड़ते उड़ते ये खोजेंगी किसको, नेक्टर को खोजेंगी यानी फूलों के रस को, और पोलन यानी परागकणों को। फिर आगे क्या होता है स्टूडेंट देखिए, they collect large quantities of pollen, बहुत बड़ी मात्रा में ये पोलन, पोलन मतलब परागकण जो फूलों में होता है, ये कलेक्ट करती हैं। Make it wet, make it wet with saliva. Saliva आप जानते हैं स्टूडेंट, सलाइवा का मतलब होता है मुंह में पाए जाने वाला श्लेष्म पदार्थ जो लिक्विड होता है, जिसको लार भी कहते हैं हिंदी में, तो आप समझ सकते हैं। वेट माने गीला, सलाइवा मतलब लार। ये मक्खियाँ पोलन ग्रेन को लार्ज क्वांटिटी में कलेक्ट करेंगी, फिर इसको गीला करेंगी, फिर उसको अपने मुंह में जो सलाइवा होता है लार, उसके साथ मिक्स करेंगी, मिक्स नेक्टर इनटू it, और फिर उसमें जूस भी मिला देंगी, अर्थात वो गीला हो जाएगा। फिर आगे क्या होता है स्टूडेंट, ध्यान दीजिए आप सभी लोग। Then they place it in special hollow और basket in their hind legs. और जब ये मतलब पोलन ग्रेन को गीला करके सलाइवा लार से मिक्स करके नेक्टर को भी मिला देती हैं, तो ये सारे पदार्थ जो मिल जाते हैं, फिर इसको कहाँ प्लेस कर देती हैं, खिसका देती हैं, विशेष रूप से वो हॉलो जो खोखला खाली स्थान है, बास्केट, यानी बास्केट नुमा संरचना कहाँ होती है, इनके हाइंड, हाइंड मतलब पिछले, लेग्स माने पैर, पिछले पैरों पर जो बास्केट नुमा एक खाली सी संरचना होती है, उसमें इस लिक्विड को ये क्या करती हैं, प्लेस, खिसका देती हैं, यानी अपने पिछले पैरों के पास जो होती है। फिर आगे क्या होता है स्टूडेंट देखिए सभी लोग। Two baskets contain around one four lakh grains of pollen. अगर दो बास्केट है, यानी एक पैर में एक, दूसरे पैर में दूसरा, यानी दो बास्केट में कितना होगा, four lakh grains of pollen, लगभग चार लाख परागकण कंटेन हो जाते हैं, उसमें आ जाते हैं, अगर दो बास्केट है इनके पास, और दो होता भी है, एक एक पैर में, दूसरा दूसरे पैर में। इन those basket, उन टोकरियों में, अर्थात जो पैरों के पास बास्केट जैसी संरचना होती है उसी को कह रहे हैं कि in those basket are honey stomach, या हनी स्टोमक भी इसको बोला गया है क्योंकि उसमें शहद, फिर शहद जैसी संरचना बन जाती है। तो कह रहे हैं कि in those basket are honey stomachs excess water is absorbed. वहाँ पे जो एक्स्ट्रा वाटर होता है उसमें, क्योंकि तुरंत ही तो शहद बनता नहीं है, उसमें पानी की मात्रा भी ज़्यादा होती है, तो वही कह रहे हैं कि एक्सेस वाटर is absorbed, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा पानी वो सोख लिया जाता है। एंड टू that mixture, और फिर उस मिक्सचर में पानी सोखने के बाद जो मिक्सचर बचेगा, enzymes and organic acid are added from the bees body. फिर इन मधुमक्खियों के शरीर से निकला हुआ इंजाइम और ऑर्गेनिक एसिड उसमें मिक्स होता है। क्लियर? आगे देखते हैं।
स्टूडेंट्स अगली लाइन देखते हैं हम सभी लोग। देखिए अब इंजाइम में और ऑर्गेनिक एसिड निकल करके वो मिक्सचर से मिक्स हो जाता है। तो उसके बाद क्या होता है, this thick mixture is given to the house bee. फिर ये जो थिक मिक्सचर है, मोटा सा मिश्रण है जो बचा हुआ है, जिसमें इंजाइम और ऑर्गेनिक एसिड मिक्स हुआ है, उसी को बोला जा रहा है थिक मिक्सचर। ये दिया जाता है given to the house bee, घरेलू मक्खी को दे दिया जाता है, अर्थात जो हाउस यानी जो छत्ते के अंदर काम करने वाली मक्खियाँ होती हैं उनको दे दिया जाता है। दे अगेन स्टोर it, और फिर से वो इसको स्टोर करती है इन दियर हनी स्टोमक्स, वापस अपने उसी हनी स्टोमक में, हनी स्टोमक यानी वो पिछले पैरों में जो टोकरी वाली संरचना है उसमें स्टोर करती हैं। Again there is a same chemical process, फिर से वही सेम केमिकल प्रोसेस होता है। सलाइवा अपने मुंह से निकालेंगी, फिर उसको गीला करेंगी, फिर उसमें एंजाइम ऑर्गेनिक एसिड निकालेंगी, फिर ये केमिकल प्रोसेस करती रहती हैं। There after, इसके बाद the house bee finds an empty cell, ये जो हाउस बी है इसको एक खाली सी सेल मिल जाती है इन the honey कम्ब, उस छत्ते में, and deposit the nectar there, फिर ये उस नेक्टर को, जूस को, जो स्वीट जेली है उसको वहाँ डिपॉजिट कर देती है, अर्थात जमा कर देती है। ये जो हाउस बी है इसको एक खाली सा सेल दिखाई दिया मधुमक्खी के छत्ते में, फिर उसमें जा कर के वो जूस को क्या करेगी, डिपॉजिट कर देगी। अगली लाइन देखते हैं student, it is still not honey, ये अभी भी हनी नहीं है क्योंकि इसमें पानी की मात्रा तो है ही है, वही कर रहे हैं it is not still honey. Nectar contains forty to eighty percent of water in it, nectar में चालीस से अस्सी परसेंट तक पानी होता है। वेयर एज, वेयर एज मतलब जबकि honey has only eighty to twenty percent, जबकि हनी में अठारह से बीस परसेंट ही पानी होता है। तो ये कह रहे हैं कि अभी भी ये हनी नहीं होता है, जो उनके स्टोमक, हनी कम स्टोमक में जमा हुआ ये पदार्थ है वो फोर्टी टू एटी परसेंट उसमें वाटर है, और जबकि असली जो हनी होगा उसमें eighty to twenty percent water होता है। तो आइए देखते हैं, नेक्टर को ये सीधा उस स्ट्रक्चर में डिपॉजिट कर ही देती हैं जो हनी कम बना हुआ है, वहाँ पे जो सेल है। क्या होता है आगे देखते हैं। This nectar is transform, transferred, फिर इस नेक्टर को यानी जो ये जूस नुमा संरचना है इसको ट्रांसफ़र करते हैं from one cell to another, एक सेल से दूसरे सेल में, यानी एक कोशिका से दूसरे कोशिका में। अर्थात आपने देखा होगा मधुमक्खी के छत्ते में बहुत सारे खाने होते हैं, मतलब उसमें बहुत सारे, अ, ब्लॉक्स होते हैं, तो उन्हीं एक एक ब्लॉक्स को एक एक सेल शायद बोला जा रहा है। ये नेक्टर को ट्रांसफ़र करते हैं एक सेल से दूसरे सेल में फॉर सेवरल टाइम्स, कई बार, सेवरल टाइम्स मतलब कई बार। अब देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आ रहा है, ज़रा ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग। मोर ओवर, मोर ओवर मतलब इससे भी ज़्यादा, ए ग्रुप ऑफ बीज, एक मक्खियों का पूरा का पूरा झुंड, फैन, वो हवा करता है दियर विंग्स, अपने पंखों से, at a speed of forty six hundred times in a second. एक सेकेंड में छियालीस सौ बार ये पंखों से फड़फड़ा के हवा करती हैं। और ये कौन? पूरे के पूरे ग्रुप ऑफ बीज, यानी जो एक ग्रुप होता है मक्खियों का, मधुमक्खियों का, वो लगभग एक सेकंड में छियालीस सौ बार अपने पंखों से, यानी फैन का मतलब हवा करना और दियर विंग्स मतलब अपने पंखों से, अपने पंखों से छियालीस सौ बार एक ही सेकंड में फड़फड़ा करके हवा कर देती हैं। अब क्यों हवा करती हैं देखिए आपको क्लियर हो जाएगा। हवा करेंगी टू इवेपोरेट, इवेपोरेट का मतलब होता है वाष्पीकरण, अर्थात भाप बन के उड़ जाना। देखिए लिखा है टर्न लिक्विड इनटू गैस, वाष्पीभवन, देखिए लिखा है ना इसमें। क्यों ये फड़फड़ाती हैं पंखों से हवा? ताकि ये वाष्प उड़ जाए, वाटर यानी पानी नुमा जो संरचना इसमें है वो उड़ जाए। Thus the nectar turns into brownish honey, और इस प्रकार से बचा हुआ जो नेक्टर है वो ब्राउनिश हनी यानी भूरे रंग के शहद में बदल जाता है। यानी वो फड़फड़ाती इसलिए है पंखों से ताकि उसमें पानी की मात्रा उड़ जाए और बाकी जो बचेगा वही असली शहद होगा, जिसको कि हनी बोलते हैं हम। क्लियर? अगली लाइन देखते हैं स्टूडेंट हम सभी, last. And here are some other amazing facts, और यहाँ कुछ आश्चर्य कर देने वाले आंकड़े हैं अबाउट हनी बीज, इन मधुमक्खियों के बारे में। They have a wonderful communication system, इनके पास तो एक आश्चर्यजनक बातचीत का सिस्टम है। कम्युनिकेशन मतलब बातचीत, सिस्टम माने प्रक्रिया, प्रणाली। इनके पास तो एक वंडरफुल कम्युनिकेशन सिस्टम है। द एक्सप्लोरर बीज, जो खोजी मधुमक्खियाँ होती हैं, खोजी मधुमक्खियाँ मतलब एक्सप्लोरर का मतलब खोजने वाली, तो खोजने वाली किसको कहा जाएगा? यानी जो फूलों का पता लगाए, डायरेक्शन का पता लगाए, उन्हीं की बात किया जा रहा है। Explorer bees tell their sisters, ये एक्सप्लोरर भी खोजी मधुमक्खियाँ बताती हैं अपनी बहनों को about the direction and distance of flower through the definite movements which we call dances. ये खोजी मधुमक्खियाँ बताती हैं अपनी बहनों को दिशाओं के बारे में और फूलों की कितनी दूरी है, मतलब जहाँ पे वो लोग हैं वहाँ से कितनी दूर पर फूल है और किस डायरेक्शन में जाना है। और ये सारी बातें एक्सप्लोरर भी अपनी बहनों को बताती हैं, मतलब एक्सप्लोरर जो हनी बी है वो अदर हनी बी को बताती हैं। और कैसे बताती हैं? थ्रू डिफिनिट मूवमेंट्स, कुछ अलग-अलग मूवमेंट हलचल करते हुए, विच वी कॉल डांसेज. और इनकी इस मूवमेंट को हम क्या कहते हैं? डांस कहते हैं। यानी ये मधुमक्खियाँ जो मूवमेंट करती हुई जाती हैं, हम इन्हें क्या कहते हैं? हम मनुष्य लोग, हम मनुष्य लोग इन्हें इनका डांस कहते हैं, जबकि उनकी मूवमेंट होती है। तो अगली लाइन देखते हैं, लास्ट लाइन और बची है स्टूडेंट इसमें। ए राउंड डांस, अगर ये गोल गोल डांस कर रही हैं सजेस्ट, तो इसका मतलब होता है that the, अब अगले पैराग्राफ में देखते हैं स्टूडेंट, अगर राउंड डांस कर रही हैं तो क्या सजेशन मिलता है?
देखिए इसमें लिखा है राउंड डांस के सजेशन से मिलेगा, फ्लावर्स आर क्वाइट नियर, फूल बिल्कुल नज़दीक हैं। The shuffle dance suggest that the bees should be ready for a long flight. Shuffle का मतलब ये देखो दिया है रैंडम, आड़ो औड़ो मतलब आड़ा टेढ़ा। अगर ये सफल डांस कर रही हैं तो इसका मतलब सजेशन क्या मिलता है कि बीज शुड बी रेडी, मधुमक्खियों को तैयार हो जाना चाहिए फॉर ए लॉन्ग फ्लाइट, लंबी उड़ान के लिए। अगर राउंड डांस कर रही हैं तो समझ लो फूल बिल्कुल नज़दीक है, फूलों का झुंड, और अगर सफल डांस कर रही हैं तो समझ लो कि मधुमक्खियों को तैयार हो जाना चाहिए लंबी उड़ान के लिए। Certain other movements are also used, कुछ और भी मूवमेंट यूज किए जाते हैं इनके द्वारा टू इंडिकेट, ये बताने के लिए even the direction of nectar and source of flower, कि फूलों का स्रोत और नेक्टर किस डायरेक्शन में मिलेगा ये बताने के लिए कुछ और मूवमेंट ये मधुमक्खियाँ यूज करती हैं। मतलब इनकी हलचल से पता चल जाता है कि ये क्या करने वाली है। आइए और अमेजिंग फैक्ट देखते हैं। Next paragraph, now let us look into their eyes. अब जरा इनकी आंखों में देखिए। बीज हैव फाइव आइज, मधुमक्खियों की पांच आंखें होती हैं। टू कंपाउंड वंस, कंपाउंड माने जुड़ी हुई, दो आंखें आपस में जुड़ी हुई होती हैं, एंड थ्री सिंपल वंस, और तीन अलग अलग होती हैं। The surface of a compound eyes, इनकी जो जुड़ी हुई आंखों की सतह होती है, सरफेस माने सतह, कंपाउंड माने जुड़ी हुई, आई माने आंखें, इनकी जो सरफेस है कंपाउंड आई की, of a worker bee has nearly five thousand hexagonal facet. Facet मतलब फेस से ही बना हुआ वर्ड है। फाइव थाउजेंड पाँच हज़ार, हेक्सागोनल का हिंदी होता है खटकोड़ीय, और यहाँ फेसेट मतलब संरचना कह सकते हैं आप। तो स्टूडेंट देखिए कितना अमेजिंग फैक्ट है ये कि जो कंपाउंड आई होती है उसकी जो सरफेस है किसकी, वर्कर बी की, ये जो वर्कर हनी बी हैं इनकी जो जुड़ी हुई आंखों की जो सतह है उसमें लगभग पाँच हजार खटकोड़ीय, हेक्सागोनल का मतलब खटकोड़ीय फेसेट संरचनाएं होती हैं, पाँच हजार, सोचिए आप। अगली लाइन, वेयर एज, जबकि, वेयर एज की हिंदी क्या होती है, जबकि ड्रोन्स हैव अबाउट एट थाउजेंड, नर मधुमक्खियों के पास तो लगभग आठ हजार खटकोड़ीय संरचनाएं होती हैं। बट सरप्राइजिंगली, लेकिन आश्चर्यजनक तरीके से, bees are poor in identifying colours, ये मधुमक्खियां बहुत ही कमज़ोर होती हैं पहचानने में, किसको, रंगों को, कलर्स यानी रंगों को। They can identify, ये पहचान सकती हैं blue, yellow and white colours, ये ब्लू, येलो और वाइट कलर को पहचान सकती हैं। ओनली, केवल, they can not see the red colour at all. At all का मतलब बिल्कुल होता है, ये फ्रेज है एक। They can not see the red colour at all, लेकिन ये रेड कलर को बिल्कुल भी नहीं पहचान सकती। ये देखिए मैंने इंडिकेट कर दिया। अब लास्ट की लाइन देखते हैं, लास्ट पैराग्राफ में।
अगली लाइन देखिएगा स्टूडेंट ध्यान से। द फ़ेमस साइंटिस्ट डार्विन, एक चार्ल्स डार्विन थे वैज्ञानिक, फ़ेमस साइंटिस्ट, स्टडीड, इन्होंने अध्ययन किया द बीज, मधुमक्खियों के बारे में, फॉर मेनी ईयर्स, कई वर्षों तक, एंड सेड, और इन्होंने कहा that only a stupid person would not be amazed, केवल एक मूर्ख व्यक्ति ही आश्चर्य में नहीं पड़ेगा, by the structure of a honeycomb, इस हनी कम्ब के स्ट्रक्चर को देख करके एक मूर्ख व्यक्ति ही केवल आश्चर्य में नहीं होगा मेरे हिसाब से। कह रहे हैं बाकी सभी दुनिया के लोग आश्चर्य में पड़ जाएँगे, एक मूर्ख व्यक्ति ही आश्चर्य में नहीं पड़ेगा हनी कम्ब के स्ट्रक्चर को देख करके। हनी कम्ब मतलब मधुमक्खियों के छत्तों को देख करके। ऐसा वो क्यों कर रहे हैं, देखिए क्या लिखा है लास्ट लाइन में। वीज इन्वेंटेड, इन मधुमक्खियों ने आविष्कार किया है an engineering skill of building a house, एक हाउस को बिल्ड करने की किस तरह की इंजीनियरिंग कुशलता का परिचय का आविष्कार किया, यानी किस तरह की इंजीनियरिंग स्किल का परिचय दिया है इन्होंने अपने घर को बनाने में, इससे हम सीख ले सकते हैं। They use the maxi sorry they use the minimum amount of building materials, ये मधुमक्खियां यूज करती हैं minimum amount of building materials, यानी बिल्डिंग मटेरियल किसको बोला जा रहा है, वैक्स को, क्योंकि मोम से ही ये घर बना रही हैं छत्ते अपने। तो अगली लाइन देखिएगा स्टूडेंट, इसमें क्या लिखा है कि वीज ने इन्वेंट किया एक बहुत ही अच्छी इंजीनियरिंग स्किल अपने घरों को बनाने का। दे यूज, ये यूज करती हैं ये मक्खियाँ minimum amount of building materials, कम से कम मात्रा घर बनाने वाले पदार्थों को, यानी कौन से पदार्थ की बात की जा रही है, wax, to create maximum amount of space, ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में स्पेस छोड़ने के लिए, उत्पन्न करने के लिए, बनाने के लिए कम से कम वैक्स का इस्तेमाल ये मधुमक्खियाँ कर रही हैं। सोचिए, कम से कम वैक्स में ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस वाला स्ट्रक्चर तैयार करके ये दे रही हैं, तो ये किसी इंजीनियरिंग स्किल से कम नहीं है। स्टूडेंट्स, आई होप कि आप इस लेसन का समरी समझ गए होंगे और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और मैं निश्चित रूप से नेक्स्ट वीडियो के साथ वापस फिर आऊँगा। तब तक के लिए थैंक यू.